नमस्कार, आप सभी दर्शकों का news 69 bharat में स्वागत है। आप सुन रहे हैं समाचार manish कुमार झा के साथ। आइए जानते हैं अभी तक हमारे नज़र में कौन सा समाचार महत्वपूर्ण रहा है। प्रारंभ करते हैं अंतर्राष्ट्रीय समाचार से। रूस यूक्रेन का आज पंचानवा दिन है जब रूस यूक्रेन पर हमला कर रहा है। लगातार यूक्रेन पर बमबारी कर रहा है, शहर दर शहर बर्बाद कर रहा है। वहीं जहां एक ओर रूस हमला तेज कर रहा है, दूसरे ओर अमेरिका ने यूक्रेन को हाइब्रोन मिसाइल दी है, जिसका अब रूस कड़ा विरोध कर रहा है। क्या आने वाले समय में विश्व युद्ध संभव है? हमें इसका इंतजार करना होगा। परंतु जिस तरह अमेरिका और रूस के बीच ताना-तानी बढ़ रहा है, आने वाले समय में कुछ भी संभव हो सकता है। बढ़ते हैं राष्ट्रीय खबर की ओर। बहुचर्चित सिद्धू मूसेवाला हत्या मामले में नया खुलासा हुआ है। उनकी हत्या की साजिश दिल्ली के तिहाड़ जेल में रची गई थी। उनके पिता ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर न्याय की गुहार लगाई है। अब आते हैं झारखंड की ओर, जहां एक बार फिर सत्ताधारी गठबंधन के दो प्रमुख दल झारखंड मुक्ति मोर्चा एवं कांग्रेस आमने सामने हैं। नया विवाद rajyasabha में सदस्य भेजने को लेकर उत्पन्न हुआ है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता सह झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने घोषणा किया है कि गठबंधन की ओर से जोभा मांझी उम्मीदवार होंगे। अब कांग्रेस के अन्य एक नेता ट्वीट कर यह जानकारी दे रहे हैं कि आला कमान को चाहिए कि वो गठबंधन से समर्थन वापस ले, क्योंकि झारखंड मुक्ति मोर्चा मनमानी कर रही है। वहीं हेमंत सोरेन ने क्या कहा, आइए पहले आपको सुनाते हैं। इसके बाद आपको बताते हैं कि सोनिया गांधी से बात करने के बाद उन्होंने यह स्पष्ट कहा कि सरकार खतरे में नहीं है।
और अंत में आदरणीय गुरुजी ने rajyasabha प्रत्याशी के लिए राज्य में झारखंड मुक्ति मोर्चा के उम्मीदवार के तौर पर प्रत्याशी देगी और उस प्रत्याशी का नाम हमारे पार्टी के महिला नेत्री महुआ मांझी जी होंगे। और अब इस दिशा में आगे की कार्रवाई की जाएगी। धन्यवाद।
अब धनबाद का रुख कर लेते हैं, जहां तीसरे और चौथे चरण में हुए पंचायत चुनाव का मतगणना कल होना है। आज तमाम प्रत्याशी अपना कमर कस लिए हैं और सभी अपना जीत का दावा कर रहे हैं। कल सुबह से ही आप news 69 bharat पर ताज़ा अपडेट सुन पाएंगे। अभी के लिए इतना ही। कल फिर समाचार के साथ हम होंगे उपस्थित। अभी हमें दें अनुमति। नमस्कार।